So hey guys welcome back. तो गाइस इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि किस तरीके से हम लोग यहाँ पे अपने WordPress के किसी भी website के अंदर कॉन्टैक्ट का पेज बना सकते हैं और यहाँ पे हम लोग मेल जिस तरीके से हमारा फॉरवर्ड होगा वो सारा चीज़ हम लोग यहाँ पे देखेंगे कि कोई भी बंदा अगर कॉन्टैक्ट करता है तो किस तरीके से एडमिन के पास एक मेल प्रॉपरली पहुँचता है। ठीक है, तो ये हमारा एक साइट है गाइस, इसके अंदर मैं यहाँ पे अभी कॉन्टैक्ट अस का एक पेज बनाऊंगा और उसको अपने मेल से फिर इंटीग्रेट करके हम लोग चेक करेंगे कि हमारा मेल यहाँ पे प्रॉपर वर्क कर रहा है या नहीं। सो गाइस सबसे पहले आपको क्या करना होगा कि आपके अपने साइट पे आना है और सिंपली आपको अपने WordPress को कुछ इस तरीके से डब्ल्यू पी एडमिन करके लॉगिन कर लेना है। ठीक है, तो जैसे मैं यहाँ पे इस तरीके से डब्ल्यू पी एडमिन लिखा हूँ तो यहाँ पे मैं लॉगिन होकर के डैशबोर्ड पे आ चुका हूँ। अभी आपको क्या करना होगा गाइस कि आपको यहाँ पे आ जाना होगा प्लगइन वाले सेक्शन पे और इंस्टॉल प्लगइन्स पे एक बार क्लिक कर लेना होगा। जैसे मैं यहाँ पे इंस्टॉल प्लगइन पे क्लिक करूँगा तो कुछ इस तरीके से आपको इंटरफेस देखने के लिए मिल जाता है। ठीक है, तो आपको यहाँ पे ऐड न्यू प्लगइन का एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा, आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ पे सर्च प्लगइन में आकर के यहाँ पे आपको सर्च कर लेना है wpforms. जैसे आप डब्ल्यू पी फॉर्म यहाँ पे सर्च करेंगे तो सबसे फास्ट में ही आपको कुछ इस तरीके से contact form by W P forms इस तरीके से देखने के लिए मिल जाएगा गाइस। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे इंस्टॉल नाउ पे क्लिक कर लेना है। सो मैं यहाँ पे इंस्टॉल नाउ पे क्लिक कर चुका हूँ। अभी हमारा ये जो प्लगइन है वो इंस्टॉल हो चुका है गाइस। अब हम लोग यहाँ पे एक्टिव का ऑप्शन, जैसे आपका इंस्टॉल कंप्लीट हो जाता है तो आपको बटन यहाँ पे एक्टिव का मिल जाता है। मैं यहाँ पे एक्टिव पे भी क्लिक कर लेता हूँ। ठीक है, यहाँ पे हमारा गाइस अभी जो है वो WordPress का हमारा जो थीम ये अभी गाइस जो मेरे को प्लगइन का रिक्वायरमेंट था वो प्लगइन हमारा इंस्टॉल भी हो चुका है और एक्टिव भी हो चुका है। सो गाइस यहाँ पे हमारा जैसे ही एक्टिव किए तो कुछ इस तरीके से यहाँ पे देख सकते हैं कि interface automatic W P forms plugin का कुछ इस तरीके से आ चुका है। ठीक है, उसके लिए मैं एक बार और मेक श्योर कर लूँ कि आपको पेजेस के अंदर आ करके ऑल पेजेस में यहाँ पे आपको एक पेज बना लेगा बना लेना होगा कॉन्टैक्ट का। ठीक है, तो मैंने यहाँ पे एक कॉन्टैक्ट अस का फॉर्म बना पेज बना करके रखा हुआ है। सो गाइस मैंने यहाँ पे एक कॉन्टैक्ट अस का पेज ऑलरेडी बना करके रखा हुआ है। सो वापस से हम लोग आ जाते हैं इस कुछ इस तरीके से यहाँ पे और हम लोग यहाँ पे क्रिएट योर फर्स्ट फॉर्म पे क्लिक कर देते हैं। सो गाइस मैंने यहाँ पे क्रिएट योर फर्स्ट फॉर्म पे क्लिक करा है तो अभी हमारे यहाँ पे क्या होगा कि जो भी हमारा सेटिंग रहेगा इस प्लगइन का, ठीक है, wpforms plugin का जो भी सेटिंग रहेगा वो हम लोग को सारा कुछ यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। सो गाइस यहाँ पे एक और नया ऑप्शन भी आ चुका है कि आप लोग फॉर्म्स को मतलब मैनुअली डिज़ाइन नहीं करके हम लोग यहाँ पे फॉर्म्स का एक टेम्पलेट भी ले ले सकते हैं। सो आपको यहाँ पे आ जाना है और उसके बाद आपको सिंपली गेट स्टार्ट पे क्लिक कर देना है। सो यहाँ पे ये सारा का सारा कुछ आपको बता देता है। तो सिंपली आपको यहाँ पे गेट डब्ल्यू पी फॉर्म्स पे क्लिक करना होगा।
सो गाइस यहाँ पे देख सकते हैं कि आपको टेम्पलेट्स का कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे सबसे फर्स्ट वाले सैंपल को ले लेता हूँ और यहाँ पे मैं यूज़ टेम्पलेट पे क्लिक कर देते हैं, ठीक है। तो अभी हमारा जो टेम्पलेट है वो एक मैं बेसिक सा टेम्पलेट ले चुका हूँ अपने contact page के लिए। और यहाँ पे अभी आपको देख सकते हैं कि सारा कुछ मेरे को यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा है, ठीक है, जिसमें नेम रहेगा, लास्ट नेम रहेगा, ईमेल रहेगा और यहाँ पे एक आपको मैसेज या Comment का एक आपको देखने के लिए इस तरीके से यहाँ पे टेक्स्ट बॉक्स मिल जाता है। अभी मैं यहाँ पे सिंपली सेटिंग में आ जाता हूँ। सेटिंग में आप जैसे आ जाएंगे गाइस तो यहाँ पे आपको सारा का सारा सेटिंग देखने के लिए मिल जाएगा, ठीक है। सो गाइस यहाँ पे अभी हम लोग जैसे ही यहाँ पे सैंपल अपना फॉर्म एक सिलेक्ट कर चुके हैं, अगर मैं यहाँ पे फील्ड में आता हूँ तो कुछ इस तरीके से अपने को यहाँ पे फॉर्म जो दिख रहा है। अगर आपको यहाँ पे कुछ ऐड करना रहेगा, सपोज यहाँ पे ईमेल हो गया, अगर आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके से कुछ पैराग्राफ वगैरह ऐड करना है या फिर फ़ोन नंबर ऐड करना है, तो सिंपली इस तरीके से आप लोग ड्रैग एंड ड्रॉप करके यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। न्यू फील्ड आपका इस तरीके से ऐड हो जाता है, ठीक है। तो गाइस अभी हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं कि यहाँ पे जो एज इट इज़ मेरा जिस तरीके से फॉर्म था उसी को मैं रहने देता हूँ। मैं यहाँ पे आप लोगों को बता दे, बता दिया हूँ कि किस तरीके से आपका यहाँ पे ये चीज़ वर्क करता है, ठीक है। तो आप अपने हिसाब से जो भी फील्ड्स लेना है वो फील्ड को यहाँ पे ले सकते हैं। उसके बाद गाइस हम लोग आ जाते हैं सेटिंग के अंदर। सेटिंग के अंदर आप जैसे आएंगे गाइस तो कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पे ऑप्शन सारा दिख जाएगा। अभी आपको आ जाना है नोटिफिकेशन के अंदर। नोटिफिकेशन के अंदर यहाँ पे जैसे हम मैं आया हूँ गाइस तो देख सकते हैं कि इनेबल होया हुआ है यहाँ पे मेरा नोटिफिकेशन और यहाँ पे बता रहा है कि एडमिन ईमेल, ठीक है। जब भी आप यहाँ पे अपने WordPress को सेटअप करते हैं तो वहाँ पे एक ईमेल आप लोग डालते हैं, उस ईमेल पे यहाँ पे सिंपली मेल जा सकता है, ठीक है। अदरवाइज आप यहाँ पे सिंपली आप लोग चेंज भी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे अपना सिंपली चेंज कर लेता हूँ। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पे मतलब मेल अगर सेंड होगा तो किस ईमेल पे सेंड होगा, मैं ये चीज़ को चेंज कर चुका हूँ, ठीक है। अभी यहाँ पे देख सकते हैं कि ये सब्जेक्ट में क्या है, तो मैं यहाँ पे सब्जेक्ट में लिख देता हूँ आपको हमारा जो भी हमारा website का नेम है उस तरीके से यहाँ पे मैंने डाल दिया है, ठीक है। तो ये सारा चीज़ हमारा हो चुका है गाइस। अब हम लोग यहाँ पे सिंपली सेव पे क्लिक कर देंगे। सो गाइस यहाँ पे अभी हमारा क्या हुआ कि एक फॉर्म जो है हमारा कंप्लीट हमारा एक बन चुका है, ठीक है। अब यहाँ पे हमारा सेव भी हो चुका है। अब हम लोग गाइस क्या करते हैं कि सिंपली अब हम लोग यहाँ पे आ जाएंगे, जो भी मैंने अभी WordPress का सो गाइस अब हम लोग यहाँ पे सिंपली डैशबोर्ड पे आ जाएंगे और यहाँ पे डैशबोर्ड पे आकर के हम लोग पेज के अंदर जाएंगे। अभी मैंने एक न्यू पेज बनाया था जो कॉन्टैक्ट अस के नेम से, वहाँ पे सिंपली चले जाएंगे और कुछ इस तरीके से हम लोग यहाँ पे एडिट कर लेते हैं, इस पे क्लिक कर लेते हैं, ठीक है। और अब यहाँ पे हम लोग ब्लॉग में आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके से प्लस करने का ऑप्शन देगा और यहाँ पे गेट स्टार्ट का आपको यहाँ पे देख सकते हैं कि एक मैसेज भी आपको कुछ इस तरीके से शो कर रहा है। तो आपको यहाँ पे प्लस पे सिंपली क्लिक कर लेना है और यहाँ पे मैं ब्राउज कर लेता हूँ और ब्राउज करके सिंपली आपको स्क्रॉल डाउन हो जाना है नीचे की तरफ। और जैसे ही मैं यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा, ठीक है, डब्ल्यू पी फॉर्म करके, देखिए तो इस तरीके मैंने सर्च करा है तो डब्ल्यू पी फॉर्म मेरे को मिल चुका है। अब यह मैं यहाँ पे ये चीज़ हमारा आ चुका है। अब मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ पे एक सैंपल हमारा कॉन्टैक्ट फॉर्म जो मैंने अभी बनाया था उसको कुछ इस तरीके से डाल चुका हूँ। तो देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारा जो नेम था, ईमेल था और हमारा एक टेक्स्ट बॉक्स था, ठीक है। अब मेरा ये सारा चीज़ हो चुका है। अब मैं इसको सिंपली अपडेट कर दूंगा। तो मैं यहाँ पे अपडेट कर चुका हूँ गाइस। तो अब हम लोग क्या करते हैं कि फटाफट से इसको एक मैं वापस से आ जाता हूँ, कुछ इस तरीके से बैक कर लेते हैं। ये हमारा पेज जो है वो रेडी हो चुका है। तो अभी मैं साइट पे सिंपली विजिट करता हूँ और इस साइट को मैं हेडर में एक कॉन्टैक्ट, सबसे पहले तो जो हमारा कॉन्टैक्ट अस पेज था उसको मैं ऐड कर लूँगा। तो यहाँ पे मैं आ चुका हूँ कस्टमाइज पे और यहाँ पे मैं चला जाऊँगा सिंपली मेनू के अंदर। तो ये हमारा मेनू आ गया और यहाँ पे मैं सिंपली कुछ इस तरीके से हमारे यहाँ पे सारा का सारा मेनू है। अब मैं यहाँ पे ऐड न्यू आइटम करूँगा और कॉन्टैक्ट अस पेज को कुछ इस तरीके से ऐड करके यहाँ पे पब्लिश कर लेते हैं। तो यहाँ पे गाइस हमारा एक कॉन्टैक्ट अस का जो हमारा पेज अभी मैंने जो बनाया था वो हमारे यहाँ पे ऐड हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे हमारा पब्लिशिंग हो रहा है। सो गाइस देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारा पब्लिश हो चुका है, ठीक है। अब हम लोग का यहाँ पे एक न्यू एक वापस से आपको अगर मैं साइट पे विजिट करूँगा कुछ इस तरीके से, तो अभी हमारा क्या होगा कि हेडर में हमारा एक कॉन्टैक्ट अस का भी पेज यहाँ पे देखने के लिए मिल जा रहा है। अब मैं इस पर सिंपली क्लिक कर दूंगा गाइस। तो जैसे मैंने क्लिक करा है तो यहाँ पे मेरे को सारा चीज़ देखने के लिए मिल रहा है, ठीक है। नेम में मैं यहाँ पे डाल देता हूँ, लास्ट नेम में मैं यहाँ पे डाल देता हूँ और यहाँ पे मैं कुछ भी ईमेल डालते हैं कुछ इस तरीके से और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ मैसेज में मैंने यहाँ पे कुछ मैसेज डाल रखा है। अब मैं यहाँ पे सिंपली सबमिट पे क्लिक कर देते हैं। सो गाइस जैसे ही मैं सबमिट पे क्लिक कर रहा हूँ तो यहाँ पे देख सकते हैं कि thanks for contact us, we will be in touch with you shortly. तो इस तरीके से आपको यहाँ पे मैसेज भी आपको शो हो जाएगा, ठीक है। तो अब मैं गाइस जो मेल मैं यहाँ पे डाला था, ठीक है, ये वाला मेल, ये चीज़ हमारा जो था, अब मैं इस मेल को सिंपली यहाँ पे लॉगिन करता हूँ। ये मैं आ जाता हूँ अपने जीमेल के अंदर। सो गाइस मैंने जैसे ही यहाँ पे मेल हमारा सेंड हुआ है और मैं यहाँ पे अपने मेल में आ चुका हूँ और यहाँ पे देख सकते हैं कि सबसे टॉप में ही मेरे को Webtech करके यहाँ पे आ चुका है हमारा, देख सकते हैं कि मेल आ चुका है, ठीक है। सो गाइस इस तरीके से हम लोग अपने WordPress के ऊपर अपने कॉन्टैक्ट अस पेज के अंदर हम लोग मेल फीचर को इनेबल कर सकते हैं। और यहाँ पे काफ़ी ईजी मेथड में आप लोग को बताया है गाइस, जो भी स्टेप मैंने आप लोग को बताया है बस स्टेप बाय स्टेप आप लोग को फॉलो करना होगा सारा चीज़, ठीक है। वीडियो को आप लोग स्टेप बाय स्टेप फॉलो कीजिए। होप सो गाइस कि ये वीडियो आप लोग के लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर वीडियो हेल्पफुल लगता है तो hit the like button and do subscribe my channel. So guys मिलते हैं ऐसे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।